नमस्ते साथियों, इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं Right Info Club का वीडियो। मैं हूं आपका साथी प्रदीप मौर्य और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BSc nursing government college admission process के बारे में। यानी कि बीएससी नर्सिंग के जो सरकारी कॉलेज होते हैं, यानी कि जो गवर्नमेंट कॉलेज होते हैं, उनमें एडमिशन कैसे होता है, क्या प्रोसेस रहता है, क्या डायरेक्ट एडमिशन मिल जाता है ट्वेल्थ के मार्क्स के बेस पर, या फिर हमें एंट्रेंस एग्जाम यानी कि प्रवेश परीक्षा देनी होती है, और अगर प्रवेश परीक्षा यानी कि एंट्रेंस एग्जाम देना होता है तो किस प्रकार का होता है, स्टेट लेवल का एंट्रेंस एग्जाम होता है यानी कि राज्य के स्तर की परीक्षा होती है, या फिर नीट का एग्जाम देना ज़रूरी है। बहुत सारे क्वेश्चंस आपके मन में होंगे, उन सभी क्वेश्चंस के जो आंसर्स हैं, जो डाउट्स हैं, वो आपको इस वीडियो को देखने के बाद क्लियर हो जाएंगे। बस आप लास्ट तक बने रहिए, हर एक चीज़ आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगी। आइए साथियों बात करते हैं बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम के बारे में। साथियों बीएससी नर्सिंग का जो एंट्रेंस एग्जाम यानी कि जो प्रवेश परीक्षा होती है उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी ये सब्जेक्ट ज़रूर होते हैं। इसके अलावा और भी सब्जेक्ट हो सकते हैं। कुछ स्टेट्स में एग्जाम होता है तो उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी ये तीन सब्जेक्ट रहते हैं, यानी कि भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान ये सब्जेक्ट रहते हैं। इसके अलावा अंग्रेजी भी रहता है। ठीक है, अलग अलग स्टेट्स का जो सिलेबस है उसमें थोड़ा सा अंतर होता है, क्योंकि देखो सिलेबस है वो अगर स्टेट लेवल का एंट्रेंस एग्जाम है तो स्टेट लेवल पर जो एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाता है उसकी जो एग्जामिनेशन कंडक्टिंग अथॉरिटी होती है वो तय करती है कि किस टॉपिक से, कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ठीक है, तो अलग अलग स्टेट्स का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है उनके सिलेबस में थोड़ा सा अंतर होता है, बहुत अंतर नहीं होता, थोड़ा सा अंतर हो सकता है, उनके एग्ज़ाम पैटर्न में अंतर होता है। तो अलग अलग राज्यों का जो एग्ज़ाम पैटर्न है एंट्रेंस एग्ज़ाम का उसमें चेंजेस होते हैं, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। अब सवाल यहाँ पर मेन ये था कि सरकारी कॉलेज में एडमिशन कैसे होता है, डायरेक्ट एडमिशन या फिर एंट्रेंस एग्ज़ाम देना ज़रूरी है। साथियों गवर्नमेंट कॉलेजेज यानी जो बीएससी नर्सिंग के सरकारी कॉलेज हैं, चाहे सेंट्रल कॉलेजेज हों या फिर स्टेट कॉलेज, मतलब कि जो स्टेट लेवल के कॉलेज हैं, राज्य के स्तर पर हैं, ठीक है, उनमें एडमिशन होता है एंट्रेंस एग्जाम यानी कि प्रवेश परीक्षा के आधार पर, डायरेक्ट एडमिशन नहीं मिलता है। प्राइवेट कॉलेजेज में मिल जाता है, बट गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए आपको प्रवेश परीक्षा यानी कि एंट्रेंस एग्जाम देना ज़रूरी है। इसके लिए स्टेट लेवल का यानी कि राज्य के स्तर का एग्जाम कराया जाता है और नीट का जो एग्ज़ाम होता है, national eligibility cum entrance test, NEET UG का एग्ज़ाम जिसे एनटीए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी कंडक्ट कराती है, इस एग्ज़ाम के द्वारा भी बीएससी नर्सिंग कोर्स में एडमिशन होता है। कौन कौन से कॉलेजेस हैं जिनमें नीट के थ्रू एडमिशन होता है एंड अदर कौन कौन से कॉलेजेस हैं जिनमें स्टेट लेवल का एंट्रेंस एग्जाम होता है, ये भी हम आपको बताएंगे। बस आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, बातों को ध्यान से समझते रहिए। चलिए साथियों, अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश यानी कि यूपी की, तो यूपी में इस बार बीएससी नर्सिंग का कंबाइंड एंट्रेंस टेस्ट यानी कि सीईटी कराया गया है। उत्तर प्रदेश में बीएससी नर्सिंग का एक सीईटी यानी कि कंबाइंड एंट्रेंस टेस्ट कराया गया है। इसके द्वारा अलग अलग जो कॉलेजेस हैं उनमें एडमिशन होना है। कौन कौन से कॉलेज हैं जिनमें इस बार एडमिशन होना है, तो देखिए आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे Atal Bihari Vajpayee medical university, A B M U जो यूनिवर्सिटी है, इससे अफिलिएटेड जितने भी गवर्नमेंट कॉलेज हैं उनमें एडमिशन होगा और प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन होगा इसी एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू।
इसके अलावा किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी यानी कि के जी एम यू, इसमें एडमिशन इसी एंट्रेंस के through. Doctor Ram Manohar Lohia institute of medical sciences Lucknow, इसमें इसी एंट्रेंस के through admission. Uttar Pradesh university of medical sciences Saifai Etawah, इसमें भी इस एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू एडमिशन होगा। ठीक है, मतलब कि उत्तर प्रदेश में बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम कराया जाता है, राज्य के स्तर की बीएससी नर्सिंग की प्रवेश परीक्षा कराई जाती है, उसके द्वारा एडमिशन मिलता है BSc nursing government college में। प्राइवेट कॉलेज में भी होता है, स्पेशली यहाँ पर हम गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर रहे हैं, इसलिए बार बार हम बात करेंगे गवर्नमेंट कॉलेज की। ठीक है, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। तो गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन के लिए आपको उत्तर प्रदेश में एडमिशन लेना है तो उत्तर प्रदेश का डोमिसाइल कैंडिडेट होना ज़रूरी है एंड आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम यानी कि प्रवेश परीक्षा देनी होती है। अगर हम बात करें बिहार की, तो बिहार में B C C B S C nursing का एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, इसके थ्रू एडमिशन होता है बिहार के government BSc nursing colleges में। अब यहाँ पर आपके मन में सवाल ये भी होगा, सर एम्स का बीएससी नर्सिंग का जो कोर्स होता है उसमें एडमिशन कैसे होता है? तो देखिए, एम्स बीएससी नर्सिंग में एडमिशन एम्स के द्वारा कराया जाने वाले बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू होता है। मतलब कि एम्स के द्वारा बीएससी नर्सिंग का जो प्रवेश परीक्षा यानी जो एंट्रेंस एग्जाम है वो कंडक्ट कराया जाता है। जो स्टूडेंट्स एग्जामिनेशन क्वालिफाई करते हैं वो काउंसलिंग के प्रोसेस में पार्टिसिपेट करते हैं, उनको एडमिशन मिलता है एम्स के जो अलग अलग कॉलेजेज हैं उनमें। ठीक है, तो एम्स में एडमिशन अभी तक जो चल रहा है वो एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू होता है। एम्स अपना खुद का एंट्रेंस एग्जाम अभी तक कंडक्ट कराता है बीएससी नर्सिंग के लिए। आने वाले समय में हो सकता है कि नीट के आधार पर एडमिशन होने लगे, बट अभी तक जो चीज़ है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि इसमें एम्स के द्वारा एंट्रेंस एग्जाम कराया जाता है बीएससी नर्सिंग का। ठीक है, उसके बेस पर एडमिशन होता है एम्स के अलग अलग कॉलेजेस में। बात करें झारखंड की, तो झारखंड में J C C B S C nursing entrance exam होता है, इसके द्वारा वहाँ के जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, प्राइवेट कॉलेजेस हैं, उनमें एडमिशन होता है। अगर हम बात करें मध्य प्रदेश यानी कि एमपी की, तो एमपी में क्या होता है, पीएनएसटी एंट्रेंस एग्जाम होता है, प्री नर्सिंग सिलेक्शन टेस्ट। ये बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम कराया जाता है, इसके द्वारा अलग अलग कॉलेजेस में एडमिशन होता है बीएससी नर्सिंग के। ठीक है, तो अगर आपको एडमिशन लेना है गवर्नमेंट कॉलेजेस में मध्य प्रदेश के, तो आप पीएनएसटी एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हैं। साथियों, अगर हम बात करें राजस्थान स्टेट की, तो राजस्थान स्टेट में R U H S B S C nursing का एंट्रेंस एग्जाम कराया जाता है। आर यू एच एस यानी कि Rajasthan university of health sciences Jaipur, ये जो यूनिवर्सिटी है वो बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराती है। इस एंट्रेंस एग्जाम के द्वारा बीएससी नर्सिंग के जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं उनमें एडमिशन होता है। इसके अलावा जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं उनमें एडमिशन होता है। बात करें उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड में बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम यानी कि प्रवेश परीक्षा कराई जाती है, उसके द्वारा एडमिशन होता है गवर्नमेंट एंड प्राइवेट कॉलेजेस में। इसके अलावा साथियों जो अदर स्टेट्स हैं यानी कि जो अन्य राज्य हैं उनमें भी एंट्रेंस एग्जाम यानी कि प्रवेश परीक्षा कराई जाती है। उस प्रवेश परीक्षा के आधार पर आपको एडमिशन मिलता है बीएससी नर्सिंग के गवर्नमेंट कॉलेजेस में।
अब हम बात करते हैं साथियों उन सभी कॉलेजेस के बारे में जिनमें नीट एग्ज़ाम के आधार पर एडमिशन मिलता है, मतलब कि उनके लिए नीट का होना ज़रूरी है। नीट एग्ज़ाम अगर आप क्वालिफाई करते हैं तभी आप एडमिशन ले सकते हैं उन कॉलेजेस में। तो कौन-कौन से कॉलेजेस हैं आइए देखते हैं। इसके रिगार्डिंग हमने पहले भी वीडियो बनाया है कि बीएससी नर्सिंग के कौन-कौन से कॉलेजेस हैं जिनमें नीट के थ्रू एडमिशन होता है। सो अगर आपने वो वीडियो देखें तो आपको इसके बारे में जानकारी होगी कि कौन-कौन से जो कॉलेजेस हैं जिनमें नीट के आधार पर एडमिशन मिलता है। तो आइए बात करते हैं कौन-कौन से कॉलेजेस हैं जिनमें नीट के थ्रू एडमिशन होता है। तो साथियों आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे लिस्ट है जिपमर यानी कि Jawaharlal institute of post graduate medical education and research. ये जो संस्थान है इसमें बीएससी नर्सिंग में एडमिशन होता है नीट के स्कोर के आधार पर, मतलब कि जो students NEET UG exam qualify करते हैं उनको एडमिशन मिलता है इस कॉलेज में, यहाँ का जो बीएससी नर्सिंग कॉलेज है उसमें। इसके अलावा आईजीएमएस पटना यानी कि Indira Gandhi institute of medical sciences Patna Bihar, अगर आप इस संस्थान से बीएससी नर्सिंग करना चाहते हैं देन आपको नीट यूजी एग्जाम में पार्टिसिपेट करना होगा। Next Ahilyabai college of nursing New Delhi, college of nursing doctor Ram Manohar Lohia hospital New Delhi. इसके अलावा Florence Nightingale college of nursing New Delhi, college of nursing Lady Hardinge medical college New Delhi, Rajkumari Amrit Kaur college of nursing New Delhi, college of nursing Safdarjung hospital New Delhi. इसके अलावा college of nursing Banaras Hindu university Varanasi Uttar Pradesh, यानी कि बीएचयू का जो कॉलेज ऑफ नर्सिंग है उत्तर प्रदेश में, उसमें एडमिशन लेना है तो आपको नीट यूजी एग्जाम क्वालिफाई करना ज़रूरी है, मतलब कि अगर आप नीट क्वालिफाई करते हैं तभी आप एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा साथियों Bhopal nursing college, Bhopal memorial hospital and research centre Bhopal Madhya Pradesh, इसमें एडमिशन लेना तो नीट का एग्जाम देना ज़रूरी है। इसके अलावा साथियों Lakshmibai Batra college of nursing Delhi, Saint Stephen's hospital college of nursing Delhi, college of nursing Kasturba hospital Delhi, school of nursing Hindu Rao hospital, इसके अलावा Jamia Hamdard university BSc nursing college New Delhi. इसके अलावा साथियों मिलिट्री नर्सिंग सर्विस यानी कि एमएनएस बीएससी नर्सिंग के जो कॉलेजेस हैं उनमें भी नीट एग्जाम देना ज़रूरी है। कौन कौन से? College of nursing AFMC Pune, college of nursing CHEC Kolkata, college of nursing INHS Ashwini Mumbai, college of nursing AHR and R New Delhi, college of nursing CHCC Lucknow, college of nursing CHAF Bangalore. इसके अलावा साथियों महाराष्ट्र यानी कि महाराष्ट्र स्टेट के जो बीएससी नर्सिंग के गवर्नमेंट कॉलेजेज हैं एंड जो प्राइवेट कॉलेज हैं, अगर आपको उनमें बीएससी नर्सिंग में एडमिशन लेना है तो आपको नीट यूजी एग्ज़ाम देना होगा, मतलब कि नीट एग्ज़ाम क्वालिफाई करना ज़रूरी है, बिकॉज महाराष्ट्र के जो बीएससी नर्सिंग कॉलेजेज हैं उनमें नीट के आधार पर ही एडमिशन होने लगा है। इसके अलावा साथियों उत्तर प्रदेश राज्य के जो ये कॉलेज हैं कौन कौन से? सरकारी मेडिकल कॉलेज प्रयागराज यानी government medical college Prayagraj, government medical college Gorakhpur, government medical college Kannauj. तो इन कॉलेजेस में नीट के स्कोर के आधार पर बीएससी नर्सिंग में एडमिशन मिलता है। इसके अलावा साथियों गोवा राज्य के यानी कि गोवा स्टेट के जो बीएससी नर्सिंग कॉलेज हैं उनमें भी नीट के थ्रू एडमिशन होता है।
आने वाले समय में हो सकता है कि और भी जो कॉलेजेस हैं वो नीट के आधार पर एडमिशन देने लगे। अभी तक जितने हैं वो हमने आपको इस वीडियो में बताई। तो I hope आपकी सारी जानकारी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी, जानकारी आपको पसंद आई होगी। ये जानकारी आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, उन दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो कि जानकारी प्राप्त करने में रुचि रखते हैं यानी कि इंटरेस्ट रखते हैं, तो उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिए। उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी, कौन कौन से कॉलेजेस हैं जिनमें किस तरीके से एडमिशन होता है। सवाल यहाँ पर आपके मन में ये भी आएगा, सर फीस स्ट्रक्चर क्या होता है, मतलब कि फ़ीस कितनी लगती है गवर्नमेंट कॉलेजेस में कोर्स की। तो देखिए साथियों, जो फीस है ये अलग अलग कॉलेजेस में काफ़ी अलग अलग होती है। सरकारी कॉलेज होते हैं उनमें भी काफ़ी अंतर होता है फीस स्ट्रक्चर। इस कॉलेज में कुछ और है, दूसरे कॉलेज की कुछ फीस और है, किसी कॉलेज की फ़ीस कम है और किसी की ज़्यादा है। इस तरीके से सारी चीज़ें होती हैं। अगर हम बात करें किस रेंज में फ़ीस होती है तो छः हज़ार पाँच सौ से एक लाख बीस हज़ार रुपये तक टोटल फ़ीस होती है। टोटल फ़ीस का यहाँ पर अभिप्राय है चार साल की फ़ीस की, यानी कि फोर इयर्स की। बीएससी नर्सिंग चार साल का कोर्स है, ठीक है। तो टोटल की फ़ीस जो है ये छः हज़ार पाँच सौ से एक लाख बीस हज़ार रुपये तक हो सकती है। हो सकता है कुछ कॉलेजेस में आपको एक लाख तीस हज़ार रुपये यानी कि डेढ़ लाख तक फ़ीस हो जाए। वैसे अधिकतर कॉलेजेस में देखा जाए तो एक लाख बीस हज़ार रुपये तक टोटल फीस होती है, ठीक है। बहुत से कॉलेजेस हैं जिनमें आपको छः हज़ार पाँच सौ रुपये, दस हज़ार, बीस हज़ार टोटल फीस देखने को मिले। चार साल की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। किसी में पचास हज़ार रुपये तक, किसी में साठ हज़ार रुपये तक, किसी में अस्सी हज़ार, एक लाख तक, एक लाख दस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार, इस तरीके से देखने को मिल सकती है टोटल फीस यानी कि फोर इयर्स की फ़ीस, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट कॉलेजेस का फीस स्ट्रक्चर होता है। स्पेशली जिस कॉलेज में एडमिशन आप लेना चाहते हैं, आप उस कॉलेज की जो वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट, आप उसको विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर आपको जानकारी मिल सकती है। इसके अलावा अगर आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जानकारी नहीं मिलती है उस कॉलेज की, तो वहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं जो पढ़ रहे हैं, बीएससी नर्सिंग कर रहे हैं, उनसे आप जानकारी प्राप्त करने का प्रयास कर सकते हैं, या फिर जो पढ़ चुके हैं, ठीक है, तो उनसे भी आप जानकारी प्राप्त करने का प्रयास कर सकते हैं। एग्जैक्ट जानकारी आपको मिल सकती है फ़ीस के रिगार्डिंग कि उस कॉलेज में कितनी फ़ीस लगती है, ठीक है। तो अलग अलग कॉलेजेस का फ़ीस स्ट्रक्चर अलग अलग रहता है। वहीं अगर हम बात करें प्राइवेट कॉलेजेस की, तो प्राइवेट कॉलेजेस की जो फीस है गवर्नमेंट कॉलेजेस की अपेक्षा बहुत ज़्यादा होती है। पर ईयर की बात करें एक साल की फ़ीस की, तो प्राइवेट कॉलेज में आपको कुछ इस तरीके का फ़ीस स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। कितना, किसी में नब्बे हज़ार रुपये, किसी में एक लाख, किसी में एक लाख बीस हज़ार, किसी में डेढ़ लाख, इससे भी ज़्यादा हो सकती है। टोटल फीस की बात करें तो एक लाख बीस हज़ार रुपये से छः से सात लाख रुपए तक हो सकती है टोटल फीस, अगर आप किसी प्राइवेट कॉलेज से करते हैं तो, ठीक है। तो फीस जो है काफ़ी वेरी करती है अलग अलग कॉलेजेस में। उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। अगर आप कम फीस में बीएससी नर्सिंग कोर्स करना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, आपको एंट्रेंस एग्जाम यानी प्रवेश परीक्षा की तैयारी करनी चाहिए। अच्छे तरीके से तैयारी करके अच्छे नंबर लाने चाहिए, जिससे आपको गवर्नमेंट कॉलेज में यानी कि सरकारी कॉलेज में एडमिशन मिल पाए और अच्छे तरीके से आप कम फीस में, कम खर्चे में बीएससी नर्सिंग कोर्स कर पाएँ।
ठीक है। तो गवर्नमेंट कॉलेजेज में फीस बहुत कम होती है प्राइवेट कॉलेजेस की अपेक्षा। आप मेहनत कीजिए, डेफिनेटली आप कम फीस में बीएससी नर्सिंग कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। वीडियो जानकारी आपको पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाइएगा, जिससे आपको इंपॉर्टेंट वीडियोज़ का नोटिफिकेशन है वो मिलता रहे। तो चलिए साथियों, इस वीडियो का एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए आप अपडेट रहिए, मेहनत करते रहिए, सीखते रहिए, बेहतर करते रहिए अपने लाइफ में।